जय माता की दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आप सभी का हरदिक स्वागते महा काली भगतिग्यान यूटूब चैनल में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भगतों को बताने जारी हूँ नहने से पहले इस काम को आप लोगों को रोज करना चाहिए जो की मैं आप लोगों को इस पीडियो में बताने वाली हूँ यदि आप लोग काली माता की सवारी को प्राप्त करना चाहते हैं तो नहने से पहले आप लोगों को इस काम को करकर ही फिर नहना चाहिए क्यों करना चाहिए और इस काम को करने से क्या होता है पूरी जानकारी के साथ मैं आप लोगों को इस पीडियो में बताऊंगी सभी व्यक्ति को चाहे जैन्स हो चाहे लेडिस हो कोई भी हो सभी को नहाने से पहले इस काम को रोज करना चीए अगर वो माता काली की भक्ती करते हैं, पूजा पाट करते हैं, जाप करते हैं तो जब वो सुबह उटकर इसनान करते हैं, माता की जो जलाते हैं तो इसनान करने से पहले उन लोगों को इस काम को रोज ही करना चीए यदि आप लोग रोज इस कारे को करेंगे, काली माता की सवारी खुद आपके पास दोड़ के आएगी ही आएगी तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी को इस वीडियो में पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी लेकिन बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाती हूँ अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब टू लाइक, सेर, कमेंट जरूर कर देना क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगया गया गया मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी तो जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी भक्तों को बताने जारी हूँ एक ऐसा कारे है जो आप लोगों को सभी को करना चीजो भक्ती करते हैं माता काले की अनिक किसी भी देवी देपता की जिस देवी देपता की आप भक्ती करते हैं उससे पहले जब आप सुभा के टाइम पूजा पाट के लिए उठते हैं तो आप सबसे पहले क्या करते हैं इसनान करते हैं फिर इसनान करने से पहले आप लोगों को ये काम जरूर करना चीए तब ही जाकर आपको इसनान करना चीए अगर आप लोग माताकाली की सवारी को प् करना है वैसे ही करना जैसे मैं बताऊंगी कुछ अपना माइंड मत जोड़ना इसमें क्योंकि यह जो चीज है जो मैं आपको बताने जारी हूं यह भक्त लोग जादतर करते हैं जो भगत बन चुके हैं अभी तो फिलाल आप लोग भगत बने नहीं हो अभी तो आप सेवा कर जो भगत बन चुके हैं वो करते हैं इस काम को और जो तांतरिक होते हैं वो करते हैं इस काम को तो आपको भी सकारे को करना चीए मैं भी रोज इस काम को करती हूं आपको भी मेरे साथ साथ चलोगे तो मैं आपको माता काली तक जहुर पहुचाऊंगी एक दिन और आप खु या फौहारे से नाते हो जिस चीज से भी आप नाते हो आपको क्या करना है अगर बाल्टी से नाते हो तो ठीक है अगर फौहारे से नाते हो तो भी ठीक है तो आपको बाल्टी में क्या करना है थोड़ा सा उसमें आदा गिलास गंगा जल डालने ना है ठीक है नहाने से पहले आपको इस काम को करना है थोड़ा सा गंगजल डालना है और दो बूंध सरसो के तेल की डाल लेनी है ठीक है ये चीज़ करके आपको पाँच बार ओम करिम का लिकाई नमहा इस मंतर का पाँच बार जाब करना है नहाने से पहले यानि कि जब आप बात रूम में घुसोगे नह के लिए तो आपको यह चीज पहले कर रहे हैं जो मैं आपको बतारी गुंगा जल डालना है दो बुंद सरसों के तेल की डाल लेनी है अपनी बाल्टी में जिस से आप इसनान करेंगे ठीक है अगर आफ फूरे से इसनान करते हैं तो आपको एक मग्गे में डाल लेना है फिर अपने उपर सबसे पहले वो ही डालना है फिर उसके बाद आफ वारे से ना सकते हैं तो आपको फिर यह सब करने के बाद अंदर ही हात जोड के बातरूम में ही मात्यकाली का धियान करके पांच वार सिर्फ आप लोगों को ओम किरिम कालिकाय नम्हा इस मंत्र का जाब कर तो का भला करें हमारे पास भी लोग बागा है अपना भला कराने हम सब कर रहे हैं और हम भी खुद मात्यकाली से बात करें और मत्यकाली सaste करें सभू के आपको कामना चाहत इht hlia होती है तो आज में आ आप लोगों के लिए ऐसी वीडिया हूं जो आपको पहले भी किसी नास . बताया नहीं होगा इस चीज़ के बारे में मैं आपको गारंटी देती हूं उस बात की इस चीज़ के बारे में आपको किसी ने आस तक नहीं बताया होगा आप पहली बार महाकाली भगत गयान यूटुब चैनल पर इस वीडियो को देख रहे हैं क्यों देख रहे हैं क्योंकि भी बहुत से लोगों की कमेंट भी आ रही थी मेरे पास की सवारी को प्राप्ट करने के लिए क्या करना चाहिए कून सी सेवा करने की है तो यह जो मैंने आपको बताई है यह आपके सरीर पर परभाव पड़ेगा मातकी शक्ती का यारी जब आप ऐसे करके नहाओगे गंगा जल दो बून्द सरसो के तेल आप इस चीज़ से जब नहाओगे रोज रोज करोगे इसको सुवा उटकर फिर इससे नहा कर मातकी जोड जलाओगे तो मातकाली खुद दोड़ी चली आईगी आपके सरीर में परवेश कर जाएगी और जब परवेश कर जाएगी तो जब जब आप नहाओगे पूजा पाट करोगे तो आपका सरीर हिलने लगेगा तो समझ लेना मातकाली परवेश कर चुकी है आप कुछी दिनों में चलते चलते आपकी सेवा देखकर मातकाली आपके सरीर में तो आ चुकी है फिर एकदम स से आप लोग मातकाली की सवारी को पराप्त कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया है तो चलिए दोस्तों फिर आप से मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैमाकाली हरहर महादेब मातकाली आप सभी की सारी मनुकाबनाएं पूरी करें खुस रहें आप और खुस रहें आपका परिवार जैमाकाली